कॉंग्रेस पार्टी परदेश अध्यक्ष कुलदीप सिंग राठाउर ने पार्टी के आपदा प्रबंदन सेलवा जिला अध्यक्षों से करोना महामारी को लेकर अधिक से अधिक लोगों को जागरू करने का अहवान किया है। महामारी को लेकर लोगों को जागरू करेंगे। उन्होंने बताया कि इस महामारी से निपटने का एक ही कारगर उपाए है। वो है केवल फिजिकल डिस्टेंसिंग के साथ जागरू कता फैलाना। वास्ते सुरक्षा को लेकर वीडियो कांफरेंसिंग के द्वारा वास्तु स्तिती की जानकारी ली। उन्होंने कहा कि कर्फ्यू की वज़ा से जहां कहीं भी उन्हें गरीब श्रमिक वा अन्य कोई भी जरूरतमद व्यक्टी किसी की साहिता का आगरे करता है तो उसकी पू प्रदेश अधिश कुल्दीप राठावर ने प्रदेश सरकार से आगरे किया है कि राहत के कारें के लिए सरकार विशेश अनुमती कॉंग्रेस पार्टी के लोगों को भी दे जिसे वे अपने जन कल्यान के कारें को भलीबांती पूरा कर सकें कि आज से हमने हर्पात अधिकारी को 25 लोगों को जो विश्यो स्वास्ते संगठन है जो उनकी गाइड लाइन्स है दिशा निर्देश है उनसे अउगत कराना है त्यूंकि अभी भी हमने देखा है कि हमारे बहुत सारे लोगों को जो है जानकारी नहीं है 25 लोग जो जानकारी देंगे वो फिर आगे 25 लोगों को देंगे इसी तरह से यह चैन जो है आगे पढ़नी चाहिए और समाज के हर वरक तक समाज के हर व्यक्ति तक हमारा यह संदेश पहुँचना चाहिए कॉंग्रेस पार्टी इस वक्त स्कारात्मक विपक्ष की भूमिका निभारी है हम सरकार के ठीक फैसले में उनके साथ खड़े हैं और समय समय पे जहां हमें लगता है कि कमिया है उन कमियों को भी हम पराबर उजागर करते रहेंगे कॉंग्रेस पार्टी इस महामारी में प्रदेश की जंता के साथ खड़ी है धन्यवाद एंड आई थैंक यू अल पर कोडिलेटिंग दिस मिटिंग और आइम होपफुल कि बहुत जल्दी हम ब्लॉग कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्षों की और हमारी जो राष्टिय कॉंग्रेस